सासु मा मेरी थाली पर ही नजर क्यों रीति का सारा काम करने के बाद खाने के लिए बैठी तो जैसे ही रोटी के टुकडे में सबजी लगा कर खाया तो उसे सबजी अच्छी नहीं लगी वैसे भी परवल की सबजी उसे पसंद नहीं थी माईके में होती तो किसी और चीज से डोटी खा लेती पर यह तो ससुराल था जहां पर अचार देशी की दूद और दही सब सासु मा के कबजे में था और यह सब उसके लिए तो बिल्कुल भी नहीं था और तब भी उसे सुनाया जाता उसे तो यह सब मिल रहा है आसपड़ो इसकी बंगों को तो भरपेट भोजन भी नहीं मिलता वह संसकार वस कुछ भी नहीं बोल पाती थी तब याद आया कि कली तो मुनिम चाचा अपने बाग से कच्चे आम तोड़कर दे गए थे और यहां ससुराल में मिक्सी तो थी नहीं और उसे कच्चे आम की चटनी बहुत पसंद थी तो उसने धीरे धीरे बड़ी ही मुस्की से चटनी सिलबटे पर पीसी थी बाद में उसके हातों में मिर्च पीसनी के कारण खुब जलन भी हुई थी जैसे ही चटनी पीसी थी सबने स्वाद ले लेकर खाया था तभी याद करते हुए ताखे की तरफ बढ़ चली और वह दिवाल में बने ताखे से चटनी की कटोरी निकाल कर ले आई और खाना खाने लगी तभी सासुमा आएं और उसकी थाली की तरफ देखने लगी कि वह क्या क्या खा रही है खाना खाकर वर बरतन धोकर अराम करने के लिए चली गई तभी कॉलेज से लोट तेवर जी ने खाना मांगा तो सासुमा की आवाज आई कि तेरी भाबी बहुत चटोरी है सब चटनी खा गई यह सब्द सुनते ही उसे बहुत दुख हुआ कि क्या ससुराल में बहु को अपने मन से कुछ भी खाने का अधिकार नहीं रहता आखिर क्यूं ऐसा वहवार बहु के साथ किया जाता है उसके आसु निकल कर उसके हातों पर गिनने लगे अपने आचल से उसने आसु पोश लिये क्योंकि यहां पर तो कोई अपना था नहीं और जो अपना था वह तो सहर में पैसे कमाने के लिए नौकरी कर रहा था बुआ जी मुझे एक रोटी में घी लगा कर दे दो ना मम्मी बरतंद हो रही है नंद ने रोटी में ऐसे ही नमक लगा कर पकड़ा दिया तो बेटी रितिका के पास आई और बोली मम्मी देखो ना बुआ जी ने रोटी में घी नहीं लगाया मुझे ये सुखी रोटी खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही दीदी जरासा ही तो घी लगता बच्ची की रोटी में रितिका नंद से बोली घर में घी नहीं आए खत्म हो गया है ये कहते वे नंद रानी पहट चली गए तब ही शाम को नितिम रितिका के पती जो शहर में नौकरी करते थे और वहीं पर राते थे 15-20 दिन में ही गाउं आते थे और उनके साथ बड़े नंदोई जी आए रितिका ने खाना बनाया और जैसे ही रोटी से एकना सुरू किया कि नंद एक कटोरी में घी लेकर आई और रोटी में लगाने लगी यह देखकर उसकी आखों से आसु हा गया रात में नितीम को अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि अम मैं यहां बिल्कुल भी नहीं रहूंगी और फिर सारी बाते बताई दुसरे दिन नंदोई जी के जाने के बाद रितिका को अपने कपड़े अटैची में रखते देख सासु मा बोली तुम कहा जा रही हो तो रितिका ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि मैं अब यहां भेदबा और नहीं सहरन कर सकती हूँ जहां पर हर काम का अधिकार बहु को मिलता है पर खाने का अधिकार नहीं यहां तक कि बहु बासी चटनी भी नहीं खा सकती माजी मैं खुब समस्ती हूँ आपकी चला क्या जब तक मैं घर में काम करती हूँ तब तक आप देखने भी नहीं आती और जैसे ही खाना खाने बैठती हूँ आप हर चीज को अपने कबजे में रखने के बाद में मेरी थाली में क्या है यह देखने जरूर आती है मैं अपने लिए तो फिर भी सालो, पर अपनी बेटी के साथ तो भेदबाव बिल्कुल भी नहीं, नितीम के साथ जा रही हूँ, वह तो इतना कमाता है, नहीं है, फिर भी तुम दोनों का खर्चा पता भी है, सहर में रहने के लिए जाओगी तो नमक रोटी भी खा पाओगी सासुमा गुसे से बोली, हम मुझे मनजूर है, अगर नमक रोटी खाना पड़े, तो सब लोग एक साथ खाएंगे, कम से कम या फेदबाव तो नहीं देखना पड़ेगा, और आप शायद भूल रही है, मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है, और साधी से पहले मैं बच्च अब खड़ा है, तुही इसे कुछ समझा, नहीं मा, अब और नहीं, मैंने आपको बहुत समझाया, कि ऐसा फैस, वहवार रितिका के साथ मत करो, पर आप नहीं मानी, इन चार सालों में आप आपने कितना बुरा वहवार किया, पर मैंने कभी विरोध नहीं किया, पर आज ज अब खते वे नितिन अपनी पत्नी और बेटी को लेकर सहर की और चल पड़ा, दोस्तों, ऐसा बहुत से घरों में देखा गया है, और मैं खोद भुक्त भोगी हूँ, कहीं कहीं समझे परिवार होते वे बहु को हट चीज के लिए तरसाया जाता है, भेदभाव किया जाता ह उसके कामों की गिंती नहीं होती, पर थाली पर नजर जरूर रखी जाती है, समय तो बीच जाता है पर कड़वी यादे, हमेशा जब तक भी याद आती है, दिल को दुख से भढ़ जाता है, और आखों में आसुआ जाता है, कैसी लगी मेरी का?